नमस्कार दोस्तों, आज का ये प्लान अट्ठाईस बाई चौंतीस फीट के प्लाट के ऊपर बनाया गया है। पूरे प्लान को वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके लिए रेडी किया गया है। बहुत ही शानदार ये प्लान होने वाला है। पूर्वमुखी मकान का ये प्लान है, यानी कि east facing home plan with vastushastra है। पूरे प्लान को आप ध्यानपूर्वक देखकर अपने घर का नक्शा रेडी करवा सकते हैं। बहुत ही शानदार ये प्लान होने वाला है। तो सबसे पहले देखिए प्लाट की जो आगे से चौड़ाई रहेगी वो यहाँ से लेकर यहाँ तक ये इसका अट्ठाईस फीट चौड़ाई है। ठीक इतनी ही चौड़ाई प्लाट की पीछे से यहाँ से लेकर यहाँ तक अट्ठाईस फीट। प्लाट की लंबाई की हम बात करते हैं तो देखिए इस कॉर्नर से यहाँ तक चौंतीस फीट लंबाई है, इस कॉर्नर से लेकर यहाँ तक चौंतीस फीट लंबाई है। तो आपका प्लाट हो गया अट्ठाईस बाई चौंतीस फीट का। अब महत्वपूर्ण बात यह है कि आपका प्लाट कितने स्क्वायर फीट का है आपको पता होना चाहिए। तो ये पूरा प्लान आपका हजार स्क्वायर फीट के अंदर पूरा प्लान रेडी हो जाएगा। तो आपको अगर पता है आपका प्लान कितने स्क्वायर फीट का है तो आप अपने घर पर लगने वाला खर्चा निकाल सकते हैं, जिससे आप सुचारू रूप से अपनी पॉकेट के हिसाब से अपना घर रेडी करवा सकते हैं और आपको किसी भी तरह के कर्जे का नीचे नहीं दबना पड़ेगा। तो सबसे पहले देखिए प्लाट पूर्वमुखी है, ईस्ट फेसिंग आपका प्लाट है। इस साइड में पीछे की तरफ पश्चिम दिशा है, इधर उत्तर दिशा है और इधर दक्षिण दिशा है। प्लाट आपका ये दो तरफ से खुला है और दो तरफ से बंद है, यानी कि आगे रोड है, उत्तर की तरफ रोड है, दक्षिण की तरफ पड़ोसी का मकान है और पश्चिम की तरफ पड़ोसी का मकान है, यानी कि आपका कॉर्नर का प्लॉट है। ये बहुत ही शुभ और अच्छे फल देने वाला है, बहुत शुभ प्लॉट माना जाता है इसको, जिसका उत्तर और पूर्व दोनों ओपन रहता है। बहुत शुभ प्लॉट माना गया है उसको वास्तुशास्त्र के नियमानुसार। अब आपका जो मेन गेट लगेगा, जिसको हम लोहे का मेन गेट बोलते हैं, वो आपका यहाँ से लेकर यहाँ तक आपका मेन लोहे का गेट लग गया। उससे आप जैसे ही एंटर करते हैं तो आप देख पा रहे हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक और यहाँ से लेकर यहाँ तक खाली जगह आपको नजर आ रही है। ये जगह आप बरामदे के लिए यूज कर सकते हैं, इस जगह का आप गार्डन बनाने के लिए यूज कर सकते हैं और अगर आपके पास छोटी फोर व्हीलर है, बाइक स्कूटी है, तो आप इसको पार्किंग एरिया में भी यूज कर सकते हैं। तो ये आपका पूरा ओपन स्पेस रहेगा। ईशान कॉर्नर है, ये देवताओं का स्थान। आपका उत्तर और पूर्व का कॉर्नर ईशान कॉर्नर होता है। यहाँ पर इस कॉर्नर में जो आप निशान देख रहे हैं, ईशान कॉर्नर को नीचा रखने के लिए और आपको अच्छे फल दिलवाने के लिए यहाँ पर हमने पानी का भूमिगत स्टोरेज दिया है, यानी कि जो आपका बोरवेल और कुंड है वो हमेशा ईशान कॉर्नर में आप बनाइए, जिससे क्या होगा पूरे घर का जो ये कॉर्नर रहेगा ईशान कॉर्नर वो नीचा रहेगा, जो बहुत ही अच्छे फल देने वाला होता है। अब सेकंड बात है, ये तो आपका ईशान कॉर्नर देवताओं का स्थान हो गया। इसके ठीक आप इधर देख रहे हैं सीढ़ियां दी गई है, ठीक है। सीढ़ियां यहाँ पर इसलिए दी गई है ताकि आप इन फ्यूचर भविष्य के अंदर किराए के लिए एक्स्ट्रा आमदनी के लिए अपने नीचे का प्लान जो पूरा घर है वो किराए पर दे रहे हैं तो और ऊपर आप अपने रहने के लिए बना रहे हैं, तो आपका और किराएदार का जो आना जाना है उसका इंटरफेयर नहीं होगा।
मेन गेट आपका ये रहेगा, तो आप इन सीढ़ियों का उपयोग करके अपने ऊपर के घर में जा सकते हैं और किराएदार अपने घर में आराम से रह सकता है। अगर आप दो चार भाई हैं तो भी ये सीढ़ियाँ बाहर दी गई है, तो आराम से आना जाना डायरेक्ट हो सकता है, किसी का एक दूसरे के दखल अंदाजी नहीं रहेगी, इंटरफेयर नहीं रहेगा, जो बहुत ही अच्छा और बेस्ट रहेगा इन फ्यूचर आपके लिए। अब देखिए इस गेट के ठीक सामने आप यहाँ पर एक गेट देख पा रहे हैं। ये आपके घर के अंदर का जो लकड़ी का गेट लगता है, मेन चौखट जिसको बोलते हैं, वो है। वास्तु के अनुसार पूरा गेट दिया गया है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें घर बनाते समय, घर आपका वास्तु के अनुसार ही बनाइए। भविष्य में आपको आर्थिक, शारीरिक बहुत तरह की परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। घर के सदस्यों की जल्दी उन्नति रहेगी। बच्चे अगर शादी नहीं हो रही है तो उनकी शादियां होगी, नौकरियां, यानी कि पूरा आपकी जो पॉजिटिव एनर्जी का घर आप बना रहे हैं तो रहने वालों की ऊर्जा पॉजिटिव रहेगी, उनका जो जीवन है वो पॉजिटिव रहेगा हमेशा। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। इस गेट के ठीक सामने मेन चौखट दी गई है। जैसे आप एंटर करते हैं ये आपका आंगन यानी कि लिविंग एरिया आ गया है, हॉल आ गया है घर का, जिसको हम ब्रह्मस्थान आंगन बोलते हैं। साफ सुथरा रखें, पूरा वास्तु के अनुसार बनाइए, कभी भी बीम वगैरह वास्तु के विपरीत ना बनाइए। अगर आपके बीम वगैरह वास्तु पुरुष के ब्रह्म स्थान पर आ रहे हैं, ब्रह्म स्थान पर आ रहे हैं, तो वो काफ़ी नेगेटिव रिजल्ट देने वाले होते हैं। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। तो पूरा वास्तु के अनुसार जगह छोड़ा गया है। अब देखिए एक खिड़की हमने सीधा आपके फ्रंट में इधर गार्डन में रखा है, एक इधर आपके उत्तर दिशा में हमारे जैसे रोड है इस प्लाट में, कॉर्नर का प्लाट था जैसा कि आपको बताया गया है, तो एक खिड़की इधर दिया गया है। तो दो खिड़की अगर आपके आंगन में खुल रही है तो आप सोच सकते हैं जितनी देर सूर्य उदय रहेगा भरपूर रोशनी आपके आंगन में रहेगी, ऊर्जा हवादार आपका आंगन और पूरा घर रहेगा। तो घर काफ़ी हवादार, वेंटिलेशन भरपूर बेस्ट रहेगा घर का। अब देखिए आंगन से आप इधर एंटर करते हैं तो ये देवताओं का जो स्थान है ईशान कॉर्नर, तो इस जगह का उपयोग भी किया गया है अच्छे से, आंगन का भी स्पेस अच्छे से रखा गया है और पूरा स्पेस आंगन का रहे इसलिए यहाँ पर इसका गेट लगेगा और पूजा स्थान यहाँ दे दिया गया है। जहाँ स्वास्तिक का निशान है वहीं पूजा घर आपको बनाना है। आपका नया घर है, पुराना घर है, कोई भी घर है, आपको पूजा घर यथास्थान यहीं सेट करना है, यहीं पूजा घर घर रखना है ईशान कॉर्नर में। ईशान कॉर्नर में पूजा घर का एक महत्वपूर्ण बात होती है, नियम होता है, कभी भी पूजा घर में एक से दो गेट कभी भी ना करें, एक ही गेट रखें। एक आप छोटी खिड़की रख सकते हैं पूजा घर में, ताकि पूजा घर में दीपक अगरबत्ती दिए का जो धुआं वगैरह है वो आपका पास हो सके, उसके लिए एक छोटी खिड़की रख सकते हैं, मगर गेट एक ही रखें। ईशान कॉर्नर में पूजा घर ये बनाया गया है और यहाँ पर सेट करना है। अब देखिए आप घर से इधर एंटर करते हैं तो ये आपका अग्निकोण रहेगा। अग्निकोण में घर की महिलाओं के लिए आप किचन रसोई घर बनाइए। रसोई घर को इस हिसाब से बनाइए ताकि घर की महिलाओं को एक परसेंट भी परेशानी ना हो। पूरी वास्तु के अनुसार रसोई आपको सेट करनी है। कैसे सेट करनी है हम आपको बताते हैं। यहाँ आपको गैस चूल्हा बनाना है ताकि घर की महिला का फेस पूर्व की तरफ हो।
और एक खिड़की आपको इधर देनी है। ये आप स्पेस देख रहे हैं, यहाँ पर एक खिड़की इधर खुलेगी, एक खिड़की आपके सीढ़ियों के नीचे खुलेगी। सीढ़ियों के नीचे ऐसे खुलेगी, सीढ़ियाँ आपकी इधर से जा रही है, ये सीढ़ियों के नीचे का पूरा पोर्शन ओपन रहेगा, आराम से आपकी रसोई की सीढ़ी खुल सकती है। अलमारी, भारी सामान आपको इधर रखना है, दक्षिण पश्चिम में पानी का जो बर्तन धोने के लिए यहाँ रखना है। तो विशेष रूप से महिलाओं की सुविधा के लिए आपको रसोई अच्छे से बनानी है, क्योंकि महिलाओं को अगर काम करने में आसानी रहेगी तो घर में सुख शांति आपके बनी रहेगी, क्योंकि वो हमारी लक्ष्मी होती है। अब देखिए आंगन से आप ठीक इधर एंटर करते हैं तो यहाँ एक गेट लग रहा है, यहाँ पर एक रूम बनेगा बहुत ही शानदार, बच्चों की पढ़ाई के लिए आप यहाँ पर रूम बनाइए। एक खिड़की आप सीधी आंगन में दीजिए ताकि आराम से इस रूम का वेंटिलेशन हो सके। गर्मियों में इस खिड़की से आराम से आप कूलर वगैरह सेट कर सकते हैं और जो आपका वेंटिलेशन रहेगा, अगर ये खिड़की खुली है तो क्रॉस वेंटिलेशन रहेगा, तो काफ़ी अच्छी हवादार रोशनी से भरपूर आपका ये रूम रहेगा। अब देखिए आंगन से ठीक आप इधर एंटर करते हैं, नृतज्ञ कौन है, घर के बड़े बुजुर्ग बूढ़े हैं, उनका आशीर्वाद आप लंबे समय तक अपने सर पर रखना चाहते हैं, उनको इसी रूम में आप सुलाएं, उनका यही रूम बनाएं। नृतज्ञ कोण का ये रूम रहेगा, मास्टर बेडरूम बड़ा रूम बनेगा। इसके वेंटिलेशन के लिए देखिए ये एक ओपन स्पेस ओ टी एस रखा गया है, छत पर इसका जाल लगेगा, खाली जगह रखी गई है हवादार पूरे घर को बनाने के लिए आसान भाषा में, ताकि आपके कमरे वगैरह की खिड़की इसमें खुल सके, लेटरिन बाथरूम सबकी खिड़की रह सके। तो इस रूम की खिड़की रहेगी। मास्टर बेडरूम है, बेड आप लगा रहे हैं बड़े बुजुर्गों के लिए तो बेड ऐसे लगाएं, या आपका जो बेड लगेगा डबल बेड वो इस साइड में यहाँ पर लगेगा, तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें। अलमारी वगैरह आप इधर बना सकते हैं दक्षिण की पश्चिम की दीवारों में, ठीक है। आपका हमेशा वास्तु के अनुसार ही प्लान बनाइए। अगर आपको भविष्य में खुश रहना है, स्वस्थ रहना है, तो अपना घर बना रहे हैं अपनी सुविधा अनुसार। कोई भी वास्तुशास्त्री आपके जान पहचान का है, उससे आप वास्तु के अनुसार ही घर बनाकर रहिए और घर बनाइए, ताकि आपको भविष्य में परेशानी ना हो। अगर आप हमसे प्लान बनवाना चाहते हैं, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आप हमें मैसेज कर सकते हैं, आप अगर हमारी सेवा लेना चाहते हैं। अब देखिए आंगन से आप ठीक इधर एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपका कॉमन लेटरिन बाथरूम रहेगा, जिसका वेंटिलेशन जो होगा वो पीछे इस खाली जगह में इसकी खिड़की रहेगी, जिससे इसकी जो नेगेटिव जो बुरी हवा होती है वो इस खिड़की से क्रॉस हो जाएगी। यहाँ आप वेंटिलेशन खिड़की और पंखा दोनों का उपयोग कर सकते हैं। ये आपका हो गया कॉमन लेटरिन बाथरूम। अब आंगन से आप इधर एंटर करते हैं तो ये आपका तीसरा रूम हो गया। तीसरा रूम हो गया, इसकी एक खिड़की आपके उत्तर की सड़क की तरफ खुलेगी और एक खिड़की आपके ठीक आंगन में खुलेगी, जिससे इस रूम का वेंटिलेशन शानदार रहेगा। एक छोटी खिड़की आप इस ओ टी एस में ओपन स्पेस में भी दे सकते हैं अगर आपको और भी अच्छा वेंटिलेशन चाहिए तो।
तो पूरे प्लान को आपको वास्तु के अनुसार ही सेट करना है। ये रूम काफ़ी हवादार और रोशनी से भरपूर रहेगा, क्योंकि रूम में एक खिड़की सीधी रोड पर खुल रही है और एक खिड़की सीधी आंगन में खुल रही है, जो क्रॉस वेंटिलेशन में रहेगी और हवादार पूरा आपका घर होगा। तो दोस्तों, पूरे प्लान को वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके लिए रेडी किया गया है। उम्मीद है कि आपको ये प्लान बहुत अच्छा लगा होगा। प्लान कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपके अगर उपयोगी हुआ, अच्छा लगा तो आप वीडियो को लाइक करें, रिश्तेदारों दोस्तों में शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके। और अगर आप हमारे वीडियो को देखना चाहते हैं अगले वीडियो को भी, तो वीडियो के नीचे जो लाल कलर में सब्सक्राइबर का बटन है उस पर क्लिक करें ताकि आप नेक्स्ट वीडियो सबसे पहले देख सकें। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, धन्यवाद। खुश रहें, हैप्पी रहें।